तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं हमारा जो ABB का हो या किसी का भी हो LSIG setting किस तरह से करते हैं हमारा MCCB में। ACB में भी सेम setting है, LSIG यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो सभी FCB, MCB, MCCB सभी में ये चीज़ रहता है। अभी जो बड़ा वाला जितना आता है सभी में 63 एम्पियर से लेके आपका 4000, 5000, 10000 एम्पियर तक ये LSIG setting करना पड़ता है। तो ये आप देख सकते हैं कि MCCB का यहाँ पे उसका नेम प्लेट डिज़ाइन दिया हुआ है, जिसकी हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है बहुत सारी चीज़ें आपको देख सकते हैं। उसका वोल्टेज रेंज लिखा है, जैसे 690 तक वोल्टेज रेंज लिखा है। उसका इंस्टेंटेनियस करंट जो रहता है यहाँ पे देख सकते हैं, वोल्टेज कितना होने पे कितना के, के होगा, मतलब किलो एम्पियर होगा। 690 किलो वोल्टेज में हमारा 25 किलो एम्पियर, 440 वोल्ट में हमारा 40 किलो एम्पियर, 400 से 415 में हमारा 50 किलो एम्पियर जो लिखा है ICU करके के वो होता है हमारा इंस्टेंटेनियस जो करंट रहता है उसका। ये बहुत कम सेकंड के लिए रहता है, तो उसका setting दिया हुआ है यहाँ पे कि कितना वोल्टेज पे कितना के ये रहेगा। तो आपके हिसाब से जो आपको वोल्टेज आप इसमें यूज़ करेंगे तो वो उतना के तक ये सस्टेन करेगा, नहीं तो उसके क्या होगा कि ये ट्रिप कर जाएगा, नहीं तो जल जाएगा। ये ट्रिप कराने के लिए बहुत सारे सेटिंग्स रहता है, जैसे LSIG रहता है, वही सेम डाटा ऊपर में भी लिखा हुआ है, आप ऊपर से भी उसको देख के पता कर सकते हैं कि कितना एम्पियर का ACB है कि MCCB है कि, कि, कि हमारा जो सर्किट ब्रेकर क्या है। यहाँ पे तो देख सकते हैं क्लियरली लिखा है कि IN उसका 100 एम्पियर है, मतलब ये जो IN है ये मेन उसका 100 एम्पियर तक दिया हुआ है, मतलब बेसिक उसका setting जो रहता है। तो उसको ऑन ऑफ जो हम देख सकते हैं यहाँ से हम हम लोग ऑन ऑफ करते हैं उसको, तो ऊपर रहता है तो ऑन रहता है, ऑफ रहता है तो नीचे रहता है, और जो येलो दिख रहा है वो बीच में हो जाता है तो वो ट्रिप हो जाता है। तो ट्रिप होने के लिए यहाँ पे जो LSIG setting लिखी आई देख सकते हैं, LSIG करके लिखा हुआ है, वो setting आपको करना पड़ता है। डिफ़ॉल्ट उसका 40 एम्पियर तक रहता है, नहीं तो इसका setting आप करके उसको बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं, आपके हिसाब के मुताबिक आप उसको ट्रिप करा सकते हैं। तो एल हो गया हमारा जो ओवरलोड करंट, एस हो गया हमारा शॉर्ट सर्किट करंट, आई हो गया इंस्टेंटेनियस करंट, जी हो गया हमारा ग्राउंड फॉल्ट। तो उसके बगल में जो ब्लैक कलर का पिन दिया हुआ है वहाँ पे डिवाइस लगा के टेस्ट करने के लिए दिया हुआ है, जो कि कंप्यूटर से ऑपरेट रहता है, उसका मशीन आता है चेक करने के लिए कि ये सही setting पे काम करता है कि नहीं पूरा एक्यूरेटली। तो उसको चेक करने के लिए यहाँ पे आप लगा के पिन उसको यूज़ कर सकते हैं। तो उसका जो प्लास्टिक का कवर रहता है उसको आप हाथ से थोड़ा बेंड करके निकालेंगे तो वो निकल जाएगा आराम से। तो उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे PR22 करके लिखा है, जो कि ये जो हमारा रिले लगा है इलेक्ट्रॉनिक रिले, उसका सीरियल नंबर है ये। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आयु मतलब ये जो setting करेंगे उसमें डीप स्विच दिया हुआ है, 5 डीप स्विच दिया हुआ है, सबका वैल्यू यहाँ पे लिखा हुआ है। IN यहाँ पे लिखा हुआ है 100 एम्पियर। तो उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्मूला भी लिखा है नीचे हमारा, I one is equal to I N into zero point four plus ये जो setting होगा जितना वैल्यू यहाँ से आएगा उसको मिला के जो होगा वो I N से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ओवरलोड का setting इसमें से हो जाएगा। तो उसी तरह से चलिए देखते हैं एक बार तो किस तरह से setting करने से क्या होता है। ये जो दिया हुआ है ये हमारा पांच जो डीप स्विच का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है। एल अगर सभी जीरो है तो आपका जो एल रहता है फोर्टी एम्पियर रहता है डिफ़ॉल्ट। मान लो आप कभी कुछ भी setting किए नहीं तो ये उसका ओवरलोड करंट हो जाएगा फोर्टी एम्पियर। अगर आप उसको चेंज किए तो उसका बढ़ेगा, नहीं तो चेंज नहीं किए तो उसका ये फोर्टी एम्पियर पे ही ट्रिप कर देगा। तो आप देख सकते हैं पांच डीप स्विच दिया हुआ है, अभी सब ऑफ है इसलिए उसका वैल्यू जीरो है। जो जीरो पॉइंट फोर है, जीरो पॉइंट फोर के साथ जीरो मिला देंगे तो वही जीरो पॉइंट फोर हुआ। जीरो पॉइंट फोर को I N से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा चालीस एम्पियर हुआ। अगर वो एक हमारा डीप स्विच को ऑन करते हैं तो जीरो पॉइंट टू हमारा वैल्यू आ जाएगा। तो जीरो पॉइंट टू देखिए फाइनली हमारा जीरो पॉइंट टू और जीरो पॉइंट फोर दोनों मिलकर जीरो पॉइंट सिक्स हो जाता है। तो उसको अगर I N से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा फोर फोर्टी टू एम्पियर होता है, जो कि हमारा ये ट्रिपिंग ओवरलोड ट्रिपिंग करंट हो गया, हमारा setting forty two ampere setting हो गया। तो इसी तरह से सेम उसका भी setting दूसरा वाला को अगर ऑन करते हैं तो आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो फोर हो गया। तो जीरो पॉइंट जीरो फोर जो है यहाँ पे आप I N के साथ हमारा zero point four plus zero point zero four उसको मिला के अगर देखेंगे तो यहाँ पे आ जाता है फोर्टी फोर एम्पियर, मतलब उसका ओवरलोड जो ट्रिपिंग का करंट हो गया फोर्टी फोर एम्पियर। अगर तीसरा वाला को ऑन कर देते हैं तो ये दोनों दो, दो, दो नंबर और तीन नंबर दोनों डीप स्विच को अगर ऑन कर देते हैं तो आपका यहाँ पे जीरो पॉइंट वन टू हो जाता है। तो zero point one two plus zero point four हमारा जितना होता है I N के साथ मल्टीप्लाई करने से हमारा फिफ्टी टू हो जाता है। तो फिफ्टी टू एम्पियर में ये ट्रिप कर देगा। अगर हमारा इसी तरह से उसका setting आप लोग कर सकते हैं, जितना करंट आपको चाहिए उसी के हिसाब से आप इसको चेंज करके कर सकते हैं। तो डीप स्विच अगर कुछ भी किए नहीं, पिकअप किए नहीं, उसको कुछ ऑन किए नहीं, तो ये डिफ़ॉल्ट फोर्टी एम्पियर पे चला जाता है। तो देखिए अभी तीनों आप ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे पॉइंट वन सिक्स ऐड हो गया। तो पॉइंट वन सिक्स ऐड होने से हमारा सिक्सटी एट एम्पियर हो गया। मतलब ये डीप स्विच जितना आप ऑन करेंगे उसी नंबर आपका यहाँ पे ऐड होता जाएगा। जो ऐड होगा उसको फोर जीरो पॉइंट फोर से प्लस होगा, प्लस हो जाने से यहाँ पे जो वैल्यू होगा उसको I N के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। I N हमारा पहले से दे दिया हुआ है जो कि सौ एम्पियर I N है, तो I N के साथ मल्टीप्लाई करने से उसका वैल्यू जो है हमारा ट्रिपिंग का वैल्यू निकल जाता है। तो नीचे वाला चार ऑन कर देने से हमारा हंड्रेड एम्पियर का जो कि फुल लोड एम्पियर है उसके साथ आ जाता है। तो अगर ऊपर वाला भी दिया हुआ है, ऊपर वाला को भी ऑन कर देंगे तो अभी भी थोड़ा सा बढ़ेगा, क्योंकि जो हंड्रेड एम्पियर लिखा हुआ है उससे आप थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं, मतलब ऐसे दो चार एम्पियर बढ़ा सकते हैं। तो ऊपर वाला को अगर भी जीरो है उसको भी अगर वन करेंगे तो यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो टू और ऐड हो जाता है उसमें। तो उसमें क्या होता है देखिए जीरो पॉइंट सिक्स टू आ गया, तो जीरो पॉइंट फोर के साथ मिलके अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ दो एम्पियर हो जाता है।
तो जो कि 102 एम्पियर अच्छा जो है, मतलब 100 एम्पियर से आप थोड़ा 2 एम्पियर भी ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो, नहीं तो आप ऊपर वाला को बंद करके 100% पे भी इसको सेट कर सकते हैं। तो इसको आप देख सकते हैं पाँचों को पाँच ऑन कर देते तो हमारा 102 एम्पियर हो जाता है। तो आपको इतना ऑन करने का ज़रूरत नहीं। तो अगर जीरो एक बंद कर देते हैं ऊपर वाला स्विच तो आपको देख सकते हैं 100 एम्पियर आ जाता है। तो उसका ऊपर वाला को अगर बंद कर देंगे तो यहाँ पे आपका हो जाता है कितना, देखिए एक इसको अगर बंद कर देते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें आपका 96 हो गया, मतलब ये ओवरलोड करंट है। और इस इसको भी अगर तीन नंबर को भी बंद कर देते हैं तो आपका हो गया 88 एम्पियर, चार को बंद कर देते हैं हो गया 72। तो इसी तरह से आपको जितना रिक्वायरमेंट है उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते रहना है। आपको जितना चाहिए उसी के हिसाब से आप setting करते जाइए। तो ये जो हो गया ये तो करंट का setting हो गया। तो करंट का setting होने के बाद भी उसका टाइमिंग का भी setting है, जो कि करंट जो ले रहा है ये कितना टाइम बाद ये पिकअप करेगा, मतलब उसका डिले टाइम बोलते हैं उसको। तो डिले टाइम का setting भी है इसमें, तो आपको दिखा देता हूँ। तो ये ऊपर वाला हो गया ऊपर का, यहाँ पे जो टी वन करके दो डिप स्विच है, दो डिप स्विच का यहाँ पे setting जो है टाइम का। तो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों अगर ऊपर है तो मैक्सिमम दोनों से, अगर दोनों में से दोनों नीचे रहा तो थ्री सेकेंड, अगर पहला वाला नीचे ऊपर वाला ऊपर रहा तो सिक्स सेकेंड, अगर पहला वाला ऊपर दूसरा वाला नीचे रहा तो नाइन सेकेंड का setting है। तो ये जो है ये टाइम डिले है, उतना सेकेंड अगर ये अगर हमारा ओवर करंट रहेगा तब जाके ये ट्रिप करेगा, नहीं तो हमारा जो हमारा एस जो दिया हुआ है हमारा यहाँ पे देख सकते हैं एल का यहाँ पे ऊपर करंट का दिया, नीचे दिया दिया टी वन जो दे दिया टाइमिंग का। तो यहाँ पे आप टाइमिंग का भी सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई मोटर चल रहा है तो मोटर नॉर्मली स्टार्टिंग में छः से सात गुना ज़्यादा लेता है, तो उस टाइम में आप नौ सेकंड या मैक्सिमम कर देंगे तो ये उसको पकड़ेगा नहीं ओवर करंट के हिसाब से। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आई टू भी करके लिखा है, आई टू जो है इन वन इन टू, ये setting पूरा चार डिप स्विच दिया हुआ है, जिसको ऑन करेंगे उतना ऐड होता जाएगा zero point six, one point two, two point four, इसमें ये जितना मिला के होगा उसको I N से मल्टीप्लाई करेंगे तो शॉर्ट सर्किट का करंट निकलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे शॉर्ट सर्किट का जो करंट है अभी चारों अगर ऑफ है तो चारों के वैल्यू जो है जीरो है, जीरो को I N से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जो आउटपुट करंट है वो जीरो निकलता है। तो उसको अगर एक को ऑन करेंगे जीरो पॉइंट सिक्स ऐड हो जाता है इसमें, तो शॉर्ट सर्किट का करंट हो जाता है सिक्सटी एम्पियर। अगर ये सिक्सटी एम्पियर से ज़्यादा करंट लेता है तो ये क्या करता है कि ये हमारा शॉर्ट सर्किट समझ के इसको ट्रिप करा देगा। तो उसको अगर थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो दूसरा वाला को ऑन करेंगे तो आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स के साथ वन पॉइंट टू ऐड हो गया, और जो ऐड होके जो वन पॉइंट एट बना वो I N के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा एक सौ अस्सी एम्पियर हो गया। अगर तीन नंबर को भी ऑन कर देते हैं तो टू पॉइंट फोर ऐड जो हो जाता है उसमें, तो ऐड होके फाइनल बन जाता है फोर पॉइंट टू तीनों मिल के।
तो 4.2 को I N से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा हमारा 100 एम्पियर से I N है तो उसमें 420 हमारा हो जाता है एम्पियर जो शॉर्ट सर्किट करंट है। तो नॉर्मली इतना ही सेट करके रखते हैं, और उससे भी ज़्यादा चाहिए तो क्या अगर आपका कभी टाइम ज़्यादा ले रहा है ओवर करंट वगैरह मोटर के स्टार्टिंग में, तो उसको आप टाइम डिले भी उसको दे सकते हैं, नहीं तो शॉर्ट सर्किट करंट भी बढ़ा सकते हैं यहाँ पे। तो अभी नीचे वाला जो स्विच है, चार स्विच दिया हुआ है, पॉइंट सिक्स का, वन पॉइंट टू का, टू पॉइंट फोर का, फाइव पॉइंट एट का, चारों में से कोई एक को अगर ऑफ करेंगे तो आपका ऑफ कर सकते हैं, चारों को ऑफ कर देंगे तो बाईपास हो जाएगा, काम नहीं करेगा। अगर तो ऐसे अगर आप चारों को चारों ऑन कर देते हैं तो देखिए आपकी क्या जो शॉर्ट सर्किट करंट है ये हज़ार एम्पियर तक हो जाएगा। तो हज़ार एम्पियर होने के बाद मतलब ये हज़ार एम्पियर जब इसमें फ्लो करेगा तो ये ब्रेकर क्या समझेगा कि मेरा शॉर्ट सर्किट हो गया है, तो शॉर्ट सर्किट फॉल्ट पे उसको ट्रिप करा देता है। तो इसी तरह से आप उसका शॉर्ट सर्किट का जो करंट है इसको इसमें setting कर सकते हैं आपके मुताबिक, आपके जितना चाहिए उतने हिसाब से कितना आपका मैक्सिमम करंट जा रहा है उसको देखते हुए उसको आप setting कर सकते हैं। जितना चाहिए आपको उसको ना ऑन करके यहाँ पे जो डीप स्विच खाली ऑन ऑफ करना है बस आपको, तो वैल्यू कितना उसमें ऐड होता है उसको I N से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका इसे हो जाएगा। तो अगर 100 एम्पियर फ्लो कर रहा है तो आप यहाँ से इसको 300 एम्पियर पे इसी तरह से सेट कर सकते हैं, जो कि सिर्फ डीप स्विच ऑन ऑफ करके आप उसको कर सकते हैं। तो इसी तरह से शॉर्ट सर्किट का भी टाइम डिले भी दिया हुआ है यहाँ पे, ऊपर setting करने के बाद आप इसमें टाइम डिले कर सकते हैं। नीचे तो टी टू करके दो डीप स्विच दिया हुआ है, तो उसमें क्या होता है कि 0.5 सेकंड अगर दोनों को नीचे कर देंगे तो 0.05 सेकंड डिले रहेगा, अगर एक को नीचे एक को ऊपर कर देंगे तो 0.1 रहेगा। तो उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक दो सिंबल दिया हुआ है कि एक रैंप स्टॉप और एक को स्टॉप, मतलब डायरेक्ट बंद हो जाएगा नहीं तो धीरे धीरे बंद होगा। तो ये दोनों को जो सिलेक्ट करेंगे 3 नंबर वाला डीप स्विच को, तो को स्टॉप करेंगे तो ये डायरेक्ट बंद हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट होगा। तो अगर ऊपर वाला को करेंगे ऑन कर देंगे तो उसको ये रैंप पे बंद होगा, मतलब रैंप पे मतलब टाइम लेते हुए ये बंद होगा, धीरे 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 टाइम लेगा और ज़्यादा टाइम में आया तो उसमें करंट अगर कम नहीं हुआ तो उसको वो ट्रिप करा देगा। तो उसका setting ये है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टेंटेनियस करंट का है। इंस्टेंटेनियस करंट जो रहता है वो कभी कभार शॉर्ट स्पॉट होने के होने से ये इंस्टेंटेनियस करंट फ्लो होता है उसमें बहुत कम सेकंड के लिए। तो नॉर्मली उसका जो setting रहता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो चारों को अगर ऑफ कर देंगे तो ये जो इंस्टेंटेनियस करंट का जो setting रहता है ट्रिपिंग का, ये जीरो रहता है, मतलब ये बाईपास रहता है नॉर्मली। तो इसको अगर आप उसको एक एक स्विच अगर ऑन करेंगे तो इंस्टेंटेनियस करंट उसमें कितना फ्लो कर सकता है वो सिलेक्शन हो जाएगा। जैसे कि इसका फार्मूला नीचे दिया लिखा हुआ है उसका setting में भी I N into ये जो सभी को मिला के जितना ऑन करेंगे उतना मिला के जितना होगा वैल्यू, उसको I N से मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो आपका ये इंस्टेंटेनियस करंट का setting आपको निकल जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें दो अगर setting आप करते हैं तो दोनों मिला के चार हो गया, चार को I N से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ एम्पियर हो जाता है इंस्टेंटेनियस करंट का रेटिंग। तो उससे अगर इतना करंट अगर इसमें फ्लो करता है तो उसको इंस्टेंटेनियस करंट, अगर इंस्टेंटेनियस करंट मतलब ये तुरंत झटके में आएगा और झटके में चला जाएगा। तो ये अगर ऐसे नौ सौ एम्पियर अगर होगा तो ये ट्रिप करा देगा, इंस्टेंटेनियस करंट ट्रिपिंग के हिसाब से ये ट्रिप करा देगा। उसका भी डिले टाइम रहता है, उसको डिले भी कर सकते हैं उसको। अगर इतना टाइम के बाद अगर ये करंट कम नहीं होता है वो उसको ट्रिप करा जाता है। तो अगर चारों को ऑन कर देते हैं तो ये बारह सौ एम्पियर तक setting हो सकता है उसका। तो नॉर्मली इसका सात सौ आठ सौ के आसपास रहता है, क्योंकि कभी-कभी मोटर के फीडर में मोटर जब स्टार्टिंग होता है तो बहुत हाई करंट रहता है स्टार्टिंग में, तो इसमें ये इंस्टेंटेनियस में ट्रिप ना हो इसीलिए उसका setting भी करा जाता है यहाँ पे। उसको यहाँ पे मैनुअली और इलेक्ट्रिकल भी ऑप्शन, दोनों ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे। तो इसका जो ऑन ऑफ करते हैं इसका फिफ्टी परसेंट या फिर हंड्रेड परसेंट उसको भी सिलेक्शन कर सकते हैं यहाँ पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे जितना setting हुआ उसका फिफ्टी परसेंट, नहीं तो हंड्रेड परसेंट। अगर हंड्रेड परसेंट रखेंगे तो ऊपर में जितना करंट setting किया उतने पे ट्रिप होगा। अगर उसका फिफ्टी परसेंट कर देंगे तो जितना किया था उसका आधे में ही ये ट्रिप हो जाएगा। उसके बाद आता है हमारा ग्राउंड फॉल्ट। तो ग्राउंड फॉल्ट मतलब जो फेज अगर ग्राउंड होता है तो उसमें कितना करंट फ्लो करेगा तो ये ट्रिप करेगा। तो उसमें तीन डीप स्विच दिया हुआ है और उस फार्मूला दिया हुआ है I N into ये जो डीप स्विच ऑन रहेगा उसका वैल्यू यहाँ पे जितना मिल के होगा उतना इंटू I N. मतलब I N हमारा हंड्रेड पहले से दिया हुआ है। अगर एक को ऑन करते हैं, पहला वाला स्विच को ऑन करते हैं तो जीरो पॉइंट टू ऐड हो जाता है उसमें, तो हमारा आई हो जाता है हमारा ट्वेंटी एम्पियर। इसका मतलब ट्वेंटी एम्पियर अगर हमारा ग्राउंड पे फ्लो होता है तो ये उसको ट्रिप करा देता है। तो उसके बाद आता है दूसरा स्विच। तो दूसरा स्विच मतलब जिसमें आप देख सकते हैं zero point two five add हो जाता है उसमें, तो टोटल जो हमारा जीरो पॉइंट फोर फाइव हो जाता है, तो उसको और I N से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई होकर आपका फोर्टी फाइव एम्पियर हो जाता है। तो इसी तरह से आप तीन को भी इसको कर सकते हैं, इसको तीन नंबर को भी ऑन कर देंगे तो ये हंड्रेड एम्पियर तक हो जाता है। अगर ग्राउंड में हंड्रेड एम्पियर फ्लो करता है तब जाके ये ट्रिप करेगा। तो और बहुत सारी जगह में इसको बहुत ज़्यादा setting करके रखते हैं, कभी-कभी जगह में इसको ऑफ भी करके रखते हैं कोई कोई दिक्कत के कारण में। तो आप इसको इसी तरह से setting करके आपका हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप उसको ग्राउंड फॉल्ट से बचा सकते हैं हमारा जो ब्रेकर को। तो आपको अगर नॉर्मली क्या करते हैं लोग इसको बीस एम्पियर कर देते हैं, नहीं तो उसके ऊपर वाला दोनों को ऑन करके उसका जो setting रहता है हमारा फोर्टी फाइव एम्पियर कर देते हैं, क्योंकि फोर्टी फाइव एम्पियर कभी फ्लो नहीं होता है ग्राउंड में, या फिर इसको खाली दो नंबर ऑन करके पच्चीस एम्पियर करके सेट कर देते हैं। तो उसका मतलब कभी ये अगर ग्राउंड में फ्लो करता है करंट तो ये हमारा ट्रिप हो जाएगा। तो आपका इसी तरह से अलग-अलग setting करके उसको आप इसको सेट कर सकते हैं ग्राउंड फॉल्ट को। मतलब इतना करंट अगर ग्राउंड के थ्रू फ्लो होता है तो इसमें मतलब कोई फेस से ग्राउंड में अगर टच होकर इतना करंट फ्लो होगा तो हमारा ये जो ब्रेकर है ये ग्राउंड फॉल्ट पे ट्रिप हो जाएगा। तो ये जो सिस्टम है ग्राउंड फॉल्ट का, उसका भी टाइम डिले यहाँ पे दिया हुआ है, सबका टाइम डिले भी नीचे नीचे दिया हुआ है।
दोनों, तो सभी में इस ACB हो या फिर MCCB हो तो सभी में setting इसी तरह से ही होता है। ACB में का भी जो करंट setting रहता है, LSIG जो setting रहता है वो सेम रहता है। MCCB का भी जो LSIG setting रहता है वो भी बिल्कुल सेम रहता है। तो आप इसी तरह से इसको setting करके चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आराम से इसको यूज करके ट्रिप करा सकते हैं, प्रोटेक्शन में यूज कर सकते हैं।